दोस्तों Giri Tutorials के इस प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पे मैं टॉपिक कवर कराने जा रहा हूँ गद्य आकलन, और यहाँ पे मैं बताऊंगा कि आंसर लिखने के बावजूद भी बहुत सारे बच्चों को मार्क्स नहीं मिलता, ऐसे क्या बोर्ड के रूल है। वन बाय वन हम सब कुछ डिस्कस करेंगे और बहुत अच्छे से इस टॉपिक को कवर करेंगे। तो दोस्तों गद्य आकलन में सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि एक पैसेज दिया होता है, इस पैसेज पे आपको क्वेश्चंस तैयार करने होते हैं। याद रखना क्वेश्चंस तैयार करने होते हैं, ना कि उसके आंसर्स लिखने होते हैं, बस क्वेश्चन तैयार करना है। अब क्वेश्चन तैयार करते टाइम भी कुछ चीजों का आपको ध्यान में रखना चाहिए, मैं बता देता हूं। अभी मैं क्वेश्चन तैयार करके दिखाऊंगा, अगर आपने इस तरह से ही क्वेश्चन तैयार किया तो ही आपको मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे लिखा होता है कि आपको यहाँ पे दिए गए ये जो गद्यांश आपको दिया है उसके ऊपर आपको क्वेश्चन तैयार करना, और क्वेश्चन भी ट्राई करना कि वो एक एक वाक्य के क्वेश्चन हो, मतलब कि वन सेंटेंस वाले आपको क्वेश्चन क्या करना है दोस्तों, तैयार करना है। ये सब चीजों के बारे में आपको ध्यान से अच्छे से समझना है। अब देखो यहाँ पे लिखा है कि गीता जीवन की कला सिखाती है। अब यहाँ पे कुछ बच्चे ऐसा लिखेंगे, देखो मैं यहाँ पे क्वेश्चन तैयार कर रहा हूं, पहला, गीता क्या सिखाती है, आपने क्वेश्चन तैयार कर दिया, हाँ। पर कुछ बच्चे इसे ही ऐसा भी लिख सकते हैं, इसी क्वेश्चन को कुछ बच्चे ऐसा लिख सकते हैं, कौन जीवन की कला सिखाती है। अब यहां पे बच्चों ने क्वेश्चन लिखा है। अब देखो ये पहला वाला तो बहुत इजी है कि गीता क्या सिखाती है, ये सही है। अब सेकंड वाला क्वेश्चन भी सही है, ऐसा नहीं है कि आपने ये जो क्वेश्चन बनाया, हाँ कोई भी ये ऐसे दो क्वेश्चन एक ही लाइन पे दो क्वेश्चन मत बनाना, पर अगर समझो कोई बच्चा ऐसा क्वेश्चन बना रहा है तो दोस्तों उसको मार्क्स नहीं मिलेंगे। क्यों नहीं मिलेगा? उसको क्वेश्चन कैसा बनाना है पता है उसको, ये जो कौन वाला जो पार्ट है ना, कभी भी कौन, क्यों, क्या, ये स्टार्टिंग में नहीं होना चाहिए, ये बीच में होना चाहिए, ये हमेशा दिमाग में बिठा के रखना। अगर यही क्वेश्चन आप बना रहे हो तो आप इसे ऐसा लिख सकते हो कि जीवन, जीवन की कला, कला कौन, कौन सिखाती, सिखाती है। ये सब चीजें दोस्तों आपको पता नहीं चलेगा बुक में। ये देखो कौन, क्यों, क्या, ये सब बीच में आना चाहिए, हमेशा याद रखना जब भी आप क्वेश्चन तैयार करते हो। तो एक क्वेश्चन आपने इस लाइन से तैयार कर दिया, वैसे ही अगर समझो आप दूसरा लाइन रीड कर रहे हो, आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप आगे जाओ, हो सकता है कि नीचे भी आप बहुत सारे क्वेश्चन तैयार कर सकते हो। देखो एक क्वेश्चन यहाँ पे आप डायरेक्टली तैयार कर सकते हो कि चरित्र नष्ट होने से मनुष्य का सब कुछ नष्ट हो जाता है। तो अब कोई बच्चा ऐसा लिखेगा क्या नष्ट होने से मनुष्य का सब कुछ नष्ट हो जाता है, उसका रॉन्ग हो जाएगा। उसे ऐसा लिखना है, उसे क्या लिखना है कि मनुष्य का क्या नष्ट होने से सब कुछ नष्ट हो जाता है, तो उसका आंसर क्या रहेगा, चरित्र। पर आपको आंसर नहीं लिखना है, तो हमेशा कोशिश करना है कि वन वन सेंटेंस टाइप में ही आपको क्वेश्चन को तैयार करना है। ऐसे आप बहुत सारे क्वेश्चन को यहाँ पे आप संसार के सारे सुख क्षण भंगुर एवं अस्थायी होते हैं, तो संसार के सारे सुख कैसे होते हैं, आप ऐसा इस तरह से भी यहाँ पे एक क्वेश्चन बना सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये जो गद्य आकलन का जो टॉपिक है वो आपको समझ में आया। टोटल कितने क्वेश्चन तैयार करने हैं, चार क्वेश्चन तैयार करने हैं, और कोशिश करना है कि ऐसे दो तीन पैराग्राफ का आप क्वेश्चन तैयार करके प्रैक्टिस कर लो, जिससे आपके four marks free of cost आपको मिल जाएंगे। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। अगर आपको अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज वीडियो के नीचे कॉमेंट करना। जय हिंद दोस्तों।